हलो फ्रेंड्स वागते आपका माय चैनल पर तो फ्रेंड पता है कुछ दिन पहले मेरे घर में गेस्ट आ गए और उन्हें देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं था तो मैंने ये सिनेक्स बनाया ये सिनेक्स खाने में उन्हें इतना ज़ाँ टेस्टी लगा कि उन्होंने बहुत तारीव की तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेस्पी आपके साथ सेर किये जाए और इस रेस्पी की खाचयत ये है कि ये रेस्पी सिर्फ हम 10 रुपे में बनाएंगे और वो भी घर की दो चीजों से तो चलिए फटा-फट बनाना शुरू करते हैं इस अमेजिंग थी जो खाने में टेश्टी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है तो इसके लिए मैंने क्या लिया है यहाँ पे मैंने एक बड़े साइश का बढ़तन लिया है और इसमें मैं डालूँगी एक कट्वरी भरकर गेहूं का अर्टा ये वही अर्टा है जो रोटी बना करना मत भूलना तो यहां पर देखिए मैंने हाफ टीस्पून लिया है अजवाइन जो डाइजेशन के लिए बहुत ज़रा फाइल दे मन्दे और इसको इस तरीके से मसल कर डालना है और अब इसमें हम क्या डालेंगे हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कुटी हुई लाल का जिससे बहुत यह च्छा लुकाएगा और आप इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमळ भटके कंसूरी मेह थी जिसको अब इस तरीके से क्रिज़ करके डालेंगे अगर आपके पस यह न हो तो आप इसको स्कुर्यबई कर सकते अब इसमें हम टेस् Advisor according नमक डाललेंगे तो लेंगे तो आई डालके मैंने विल्कुल अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लिया है और अब हम क्या करेंगे इसमें वैसे हम तीन चमच आठा निकाल लेंगे और इसका हम बाद में इस्तमाल करेंगे तो यहां पर देखिए तीन चमच निकाल लिया है बाकी आठे के साथ हम क् से ही करना है एक साथ पाणी डालके आठा लगाने की गलती मत करना नहीं तो आठा बहुत ज़्यदा सॉफ्ट हो जाएगा तो आप इस रेस्पी को बना नहीं पाएंगे तो यहां पे हम आठे को गूनने का कोई भी जंजट नहीं करेंगे बस हम इसको इस तरीके से बान के पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि आठा हमारा अच्छे से फूल जाए तो यहां पे देखे इस तरीके से मैंने इसको बान दिया है यानि पूरा आठा एक दिगा समेट दिया है अब इसको हम कवर करके पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे और पांच मिनट में आठा हमारा बिल्कुर अच्छे से फूल जाएगा फिर हम रेस्पी को बनाएंगे तो जब तक यह आठा रेस्ट पर है तब तक हम दूसरा काम कर लेंगे ताकि हमारी टाइ रखे लिए अब अलु के छिलके को मैं फटा फट डिकार लेंगे तो अगर आप इस रेस्पी में आलु नहीं डालना चाहते तो आप इसको हटा सकते हैं आप इसकी जगापे पopardी डाल सकते या फिर आप इसकी जगा पे खीरे का भी इस्त्रमाल कर सकते हैं लेकिन आलू बच्छों को भी बड़ों को भी पसंदोता है और इससे बहुत ही कुलगुरा सा तेशा आता है इसलिए मैने इसमें आलू डाला है तो आप हमारी रेश्पी कहां से देख लें comment box में जरूर बताना comment करके और साथ ने जगा का नाम लिखना मत भूलना तो यहां पर देखिए इस तरीके से हम फटा-फट आलू को छेह ले रहे हैं और इस recipe में आपको खयाल ही रखना है कि आलू को हमें ठंडा करके ही लेना है गरम आलू का इस्तमान नहीं करना है अब इस को हमें कैसे यूज करना वह बहुत जड़ा इंपॉर्टेंट है तो यहां पर देखिए मैंने एक बड़े साइच का बढ़ता ले लिया और इसके अंदर यह छोटा अला कद्दुकस रखा है जिसको ग्रेटर ही बोलते हैं और यह आपको आसानी से भी किसी भी मार्केट में मिल जाता है 10 रुपए का मिलता है और इससे हम इस तरीके से आलू को ग्रेट करेंगे इससे आलू में बिल्कुल भी गुट्लिया नहीं पड़ेंगी और बहुत ही अच्छा सा इसमूज सा हमें आलू मिलेगा तो इसको मैस करने की गलती ना करें इसको ग्रेट करें और पतल एक डालना अगर आप बच्चों के लिए बना रहें तो ग्रेंचली को हटा सकते फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडम साइच का प्याज जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है तो पेश्ट मत डालना इस तरीके से दालेंगे तो बहुत ही अच्छ पाथ डाला जो मेरा होममेड ये अगर आपको इसकी रास्त bleibt चया तो कमेंट बच से कमेंट करना आपके साथ साथ करेंगे और एक चुट्की भी चटकिवित तर्मरीक प्याश्च वर्णवीय चिरह करने और एक मीडम चैन्मच जीड मसाला एक रधा सब्सक्ते और इसके ब किसको इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है और अब इसमें हम टेस्ट के कोडिंग नमक डालेंगे तो नमक आप जितना इतना डा सकते हैं अपने टेस्ट के कोडींग कुछ लोग टेज क्छा खातें कुछ लोग बहुत ज़रा लुग खातें और इसमें थोड़ि सी सॉफ दाल देंगे जिसे बहुत अच्छी से सूच्टनेस आएगी और बहुत अच्छा सा टेस्ट निकल कर आएगा तो अब हमें क्या करना है सारी चीजों को अच्छा से मिक्स कर लेना है और इसके इंदर कोई भी विजिटेबल मट डालना क्योंकि अगर आप बहुत ज़रा विज यहां पर प्रेंगे हम इसको मिला लिया है सारी चीजे बिल्कुल अच्छे से मिल गई है अब आप इसको टेस्ट कर दीजिए अगर आपको कुछ भी कम की 대해 लि спокой नहीं ने कह रहेस तो यहां पर मैंने इस तरीके से अच्छे से रोष्ट करेंगे तो जिससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा इसमोकी सा अगर आप लस्ट नहीं खाते तो इसको हटा सकते तो देखिए इस तरीके से आपको 10-15 सेकंड इसको करना है जिससे जो हमारा फ्लेवर होगा वह स्मोकी हो जाएगा यह तो इसके साथ ही हम ऐसे करेंगे प्याज को हमें इस तरीके से 10-15 सेकंड एक साइड रखना है फिसको ऐसे पलट देना है इससे दोनों में बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा तो यह रैस्पी बहुत ही जादा यूनीक है तो आप अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इस रैस्पी को दिर खोड़के सेर करना और रैस्पी में आपको जड़ा भी कुछ पसंना है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना तो लाइक कर दीजिए दियर बाद में आप लाइक नहीं करते तो यहाँ पर देखे हमारी जो प्यास थी लसुन थी बिल्कुर अच्छे स करेंगे तो यहाँ पर मैंने पूरी कली का इस्तमाल किया है और आप चाहे तो इसको इस तरीके से करके फ्रिज में भी लगा सकते हैं जब आपका रैस्पी बनाने का मन हो तो आपको इस तरीके से इसको यूज कर लेना है तो देखें प्याज हमारी आजी से जढ़ा पक और इसको वास नहीं करना है इस बात का खयार लगना है तो फ्रेंड यहाँ पर देखें मैंने छीड लिया है लसुन को और अब हम सबसे चोटा ला मिक्सी का जार ले लेंगे उसके अंदर इसको टास्वर करेंगे और इसमें हम तोड़ा सा लानेंगे टेस्क रिकॉर्डिं दालेंगे बस दो से तीन चमच पारी डालेंगे क्योंकि प्याज में खुदका पानी होता है और अब इसको हम पीस लेंगे तो यहाँ पर हमें बहुत अच्छे से इसका पेस्ट नहीं बनाना है थोड़ा सा दरदरा रखना है तो चलिए इसको पीस के लेकर आते फिर आपक पास ना हो तो आप इसको इसकी भी कर सकते और यह हमें लाश्ट में डालना है जब हम पीस लेंगे तब अगर आप पहले डालेंगे तो कलर अच्छा नहीं आएगा विकिए पीस्टे समय जो पेस्ट होता है वो थोड़ा सा गरम हो जाता है उसका कलर बेकार हो जाता है और अब इसमें हम थोड़ा सा नीबू का राश डाल देंगे एक से दो बूल और आप चलते हैं गैस की तरफ तो फ्रेंड आ गया है गैस की तरफ यहां पर देखे मैंने एक तड़का पैन लिया आप चाहे तो छोटे पैन का भी इस्तमाल कर सकते तो यहां पर मैंने रिफाइन संबाल किया आप जाए तो शेहरसो का तिल भी इस्तमाल कर सकते और आप घ्यildi को थोड़ा सा हाई कर देंगे जादा नहीं और तिल के अच्छवाग हो जाने देंगे जब तक आपका तेल गरम तो यहां पर मैंने कुटी वाली इसलिए डाली है क्योंकि मेरे पास पिसी वाली नहीं है और आप इसमें एक चुटकी हल्दी डालेंगे अब सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे यह देखिए तो यह जो चटनी रेडी हुई है इसको आप दस से पंदा दिन तक श्टोर कर सकते हैं विल्कुल भी खराब नहीं होगी प्याज लेस्न की यह चटनी बहुत ज़रा टेस्टी है तो इस समय टमाटर के रेट हाई है तो आप इस तरीके सी चटनी मेरा के बच्छो से डालेंगे तो यह बहुत ही अच्छा सा कलर आजएगा और लाइफ इसकी बढ़ जाएगी तो फ्रैंट पांच मिनट हो चुके आटे को रखे हुए तो देखें आटा हमारा कितने अच्छे तरीके से फूल गया है और बिल्कुल अच्छे से सौट हो गया है आप इसको हम बहुत ज़्यादा कुर्कुरी और क्रिस्वी बनेगी तो यहां पर देखें इस तरीके से आप इसको हम दो भागों में डिवाइट कर लेंगे नाइश से और एक भाग को हम कवर करके रख देंगे ताकि वह बिल्कुल भी ड्राय ना हो और यहां पर हम एक भाग के साथ काम करेंगे तो इसको हम इस तरीके से दो रोटी का पेडा बना लेंगे देखें जिस तरीके से मैं बना रही उसी तरीके से बनाईएगा तो बिल्कुल अच्छे से गोल बनेगा यह देखें बिल्कुल प्यारा सा गोल बन गया है आप इसके अपरन थोड़ा सा सूख आंटा ड तो फ्रेंट देखिये इस तरह से मैंने इसको रखा है बहुत ज़दा इसको पतला ने रखा है जैसे हम रोटी के लिए रखते हैं उसी तरीके से रखा है और आप इसके उपर हम थोड़ा सा केचप लगाएंगे जो मेरा होउमेड है अगर आपको इसकी रेश्पी चाहिए त तो जिससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा अगर आपको इसी चट्णी के रस्पी चाहिए तो जल्दी से कमेंड वक्स रेकमेंड करना मैं आपके साथ से करूंगी तो यह हमें ज्यादा नहीं लगाना है सिर्फ एक चमच लगाना है और इस तरीके से हमें इसको अच्छा से फ्ला देना है इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा से निकल कर आएगा अब यह बड़ा जो चट्पठा आलू था इसको हम इस तरीके से ले लेंगे और इसको हम इस तरह से रखेंगे एक साथ मत रखना यह इस तरह से हम इसको रखेंगे और आप हम इस तरह से यह वाला काटे वालाइ चुमबच लेंगे और इस तरीके से इसको फैलाइंगे यह देखिए और यहां पर यहां भुषिए मोटाना है हल्का सा पतला पतला सा लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा यह देखिए तो यहां पर आपको आलू को फैलाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी और बिल्कुर अच्छे से आप इस तरीके से इसको फैला लेंगे तो इसलिए मैंने बोला था इसमें और विजीटेबल मतायट कर अगर आपको लगे कि आलू का मसाला कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा और डा सकते हैं जैसे मैं डाली हो और इससे आपके हाथ नहीं गन दोंगे और यह बिल्कुर अच्छे से लग जाएगा तो यहां पर देखिए बिल्कुर अच्छे से मैंने इसको सेट कर दिया है बर फ्रेकोसा हलका साफ प्रस कर देंगे और फिर हम इसको इस तरीके से कवर करेंगे तो हमें इसको goal नहीं बनाना है हलका सा चपता करना है अगर कि आप नहीं उठा पाए तो आप इस तरीके से साइडों को इस तरह से नाइव से कर लीजेगा जिससे यह आसानी से छोड़ देगा क्योंकि आउटा हमारा सॉफ्ट है यह देखिए और लास्ट वाला हम इसके उपर इस तरह से चिपका देंगे और अब हम हलका सा इस तरीके स प्रस करेंगे ताकि जो हमारा मसाला है वो बिल्कुल अच्छ से इसके उपर चिपक जाए और अब इसके हम कटिंग कर लेंगे तो यह जो साइड वाला हिस्सा होता है इसको हम निकाल लेंगे यह देखिए और इसको कट करते से मैं आपको ख़याल ही रखना है कि आपको इसको पकड़ के इस तरीके से कट करना है और इसको एक एक हिंच की दूरी पर इस तरीके से कट करना है बहुत ही आसान रेस्पी है जितनी ज़्यादा आसान है बनाने में खाने में सुझार टेस्टी है और इसके सामने आप समोसा कचोड़ी को भोल जाएंगे तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया है तो जो हमारा बचा हुआ था उसको भी हम इस तरीके से बना लेंगे और फिर आपसे मिलते हैं यह देख इतना रखना इसको तो चलिए बना लेते हैं खटा-फट फट तो फ्रेंट देखिए इस तरीकह से मैंने सारा बना लिया अब इसको हम साइट में रख देंगे यहां पे जो आटा हमने निकाल के रखा था उसके साथ हम करेंगे तो अब हम थोड़ा सा पानी आड करेंगे एक साथ पानी डालना है थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको इस तरीके से घोल को अच्छे से मिला लेंगे यानि इसका घोल बना लेंगे तो पहले हमें थोड़ा सा पानी इतलिए डालना है ताकि इसमें गुटलिया ना पड़े लंस ना प थोड़ा सा थिखी बनाना है तो यहां पर देखिए मैंने एक छोटा ग्लास पानी लिया था जिसका मैंने तीन हिस्सा इस्तेमाल कर लिया और एक हिस्सा हमारा बच गया है और इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आब इसमें हम कुछ चीजा एड़ करेंग तो अगर आके पास सफेध तिल ना हो तो आप इसकी जगा पे काला तिल ऊकर सकते हैं या फिर मगरेयड डा सकते हैं अगर वह भी ना ओ तो उसको इसको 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 किनेए डाल देंगे जिसको अमने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है और इससे बहुत ही अच्छा सब फैला हुआ लेंगे तो इससे आपके दो फायदे होंगे एक तो कम तेल में बना लेंगे और दूसरी बात आप इसे एक बार में बहुत सारे बना पाएंगे अब यह जो हमारा गोल हमने रेडी किया था मैं आपको दिखा जिती हूं साइड में इसको हम इस तरीके से मिक्स करेंगे हाँ थेली को थोड़ा सा उपर रखेंगे अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही है तो समझ जाए यह तेल गरम हो चुका है तो गर्माहट महसूस हो रही है अब हम क्या करेंगे गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से अपने ना सब्सक्राइब करेंगे चुछ को पर वार को साथ चुछ के वच्छों के ट्पिन आपसे पती के लैंच बोक्स में दे सकते हैं जितनी ज्दा बनाने में आसान है खाने में आधिया है और बाहर के समोसे और कचोड़ी को बहुत हेल्दी है क्योंकि हम इसे घर में तयार कर रहें तो हमें पता है कि हम इसे किस तेल में तयार कर रहें मार्किट में जो तेल होता है वो बार बार यूज किया जाता है और वो जहर का काम करता है वो हेल्दी नहीं होता है तो इस तरीके से आप इसको बनाईए, गैस का फ्लेम बस मीडियम रखेगा, हाई फ्लेम पर इसको मत बनाईएगा, नहीं तो क्या होगा, कि यह अंदर से कच्छे रह जाएंगे, और कुरकुर नहीं बनेंगे, अगर लो फ्लेम पर पकाएंगे तो यह ऑईली बन जाएंगे, तो यहाँ पर देखिए, एक बार में आप जितना चाहर तना डाल सकते हैं, अगर आपका पैन बड़ा होगा तो, तो यहाँ पर देखिए, इस तरीके से मैं डालनी हूँ, उसी तरीके से आपको भी डालना है, रेस्पी बहुत ज़दा यूनीक होने के साथ साथ काफी ज़ सीखोन के सेर कर दीजे, तो यहाँ पर देखिए, मैंने डाल दीया, दो मिनट पकने देंगे, और दो मिननट के पाद इसको टर्न करेंगे, तो परा인 दो मिनट हो चुका है, इसको चगोर चाहनद कर देते हैं, यह त्ष़, बड़कुके लाइट आप इसको मैं इस तरीके आप एक बार मेरे कहने पेसे जरूर बना कर देखेगा तो यह पर देखेए तरीके से फलट डिया है आप इसे दूसर साइट भी दोबनट पकाएंगे बस खेयाल ही रखना है कि इसे हमें हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है अगर हाई फ्लेम पकाएंगे तो इक रिस्पी नहीं बनेंगे लो फ्लेम पे पकाएंगे तो यह बहुत ज़दा वाईली बनेंगे तो इस्टफिंग बिल्कुल भी वहां नहीं आएगी क्योंकि हमने जो गोल लगा है वो इस्टफिंग को अंदर ही रखेगा और इसको बनने में जाए नहीं लगता है क्योंकि आलू का मसाला हमार जारा सा डार्क सा कलर आजाए तो मैं इसको बहुत ज़दा लाल नहीं करूंगी मैं इसको हलका सा गोल्डन कलर कर रखोंगी आप जहां तो इसको बहुत ज़दा लाल कर सकते लेकिन फिर वह देखने में अच्छा नहीं लगेगा तो कोई चीज जब देखने में अच्छी तो इसको फिलाने में थोड़ा सा एफेक्ट करना पड़ता है और इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे क्या बड़े बैशे मांगे खाएंगे यह देखिए कितना जड़ा सुन्दा लग रहा है और इसको अम डायरक्ट इस तरीके से छन्ने में निकालेंगे ताकि जो इस तरीके से छन्ने में निकालेंगे तो जो एस्ट्रा ओयल होगा वह भी निकल जाएगा और यह बहुत ही मज़िदार सा बनकर रैडी हो जाएगा यह देखिए तो इसको हम इस तरीके से साइड में रखेंगे थोड़ी देर ताकि एस्ट्रा ओयल वापस चला जाए अब ह हमारा बचा हुआ था उसको भी हम बना लेंगे तो इस तरीके से वोल में डालेंगे और सेई पहले वाले की तरह हमें बाकी बना लेना लेते तो चलिए बना ले भी आपसे मिलते है तो तो फ्रैड्य बनकर रैडी हो चुका है हमारा चट पटासा कुरकुरा सा करा करार अस deny कितना ज़रा खुपसुरा लग रहा है जितना ज़रा देखने में खुपसुरा लग रहा है खाने में से ज़रा क्रिस्पी है और सारे ही हमारे इसी तरीके से क्रिस्पी बने हैं और बिल्कुल भी ओईली नहीं है यह देखिए मैं इस तरीके से प्रेस कर लिए तो बिल्कुल यह तोड़ के दिखाती है अंदर से कितना सौंफ है और कितने अच्छे से कुक हुआ है केचप के साथ अगर आपको हमेट के रेस्पी चाहिए तो कमेंट बॉक्स करना वैं आपके साथ स्याई करूंगी और आप इसे ग्रीन चटनी के साथ मुमोज चटनी के साथ चाइए या लगते हैं तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है मैं जारी एंज्वाइ करने अगर आपको रेस्पी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज रेस्पी को एक लाइक जरू करना अगर आप हमाई चैनल पर पहली बारा है तो माई चैनल को जरू सब्सक्राइब करना स साथ ही नहीं करना ताकि जैसे वीडियो अप्लोड करूँ आपको नहीं कर मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान लेश्पी का फाइदा उठा पाए सबसे पहले तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो तक लख खया लखे लव यू आल बायें टेक कियर